Gajendra Singh Shekhawat की गिनती भारतीय जनता पार्टी में अपनी जमीन से जुड़े नेताओं में होती है। वो अपनी बातों को सीधे जनता में सही तरीके से रखने में कुशल हैं। यदि क्षेत्रीय राजनीति में उनकी छवि की बात करें तो बच्चों के बीच वो मिनिस्टर अंकल के नाम से अधिक जाने जाते हैं। बीजेपी की केंद्रीय इकाई में इनकी गिनती राजस्थान से आने वाले अग्रिम नेताओं में होती है। केवल इतना ही नहीं, शेखावत अपने लोकसभा क्षेत्र में जनता के द्वारा अधिक पसंद किए जाने वाले नेता माने जाते हैं। नमस्कार, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं Punjab Kesari Rajasthan पर हमारा खास कार्यक्रम पॉलिटिकल फेस। हमारी इस खास पेशकश में आज हम बात करेंगे gajendra singh shekhawat की। 3 अक्टूबर 1967 को राजस्थान के जैसलमेर जिले के मेहरोली नामक गांव में जन्मे gajendra singh shekhawat के पिता का नाम शंकर सिंह शेखावत और माता का नाम मोहन सिंह कंवर है। 24 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को gajendra singh का विवाह नौनंद कंवर के साथ हुआ। उनके एक बेटा और दो बेटी है। उनके पिता सरकारी अफसर के पद से रिटायर्ड थे। अफसर होने के कारण उनके पिता का अलग-अलग जगहों पर ट्रांसफर होता रहता था और इसी कारण शेखावत को अलग-अलग जगहों पर जाकर शिक्षा पाने का अवसर मिला। वहीं अलग-अलग स्थानों की संस्कृति, रहन-सहन को समझने और जानने का भरपूर अवसर भी इस दौरान मिला। शेखावत ने जोधपुर स्थित जय नारायण व्यास यूनिवर्सिटी से दर्शन शास्त्र में एमए और बाद में दर्शन शास्त्र में ही एमफिल की डिग्री प्राप्त की। gajendra singh shekhawat की राजनीतिक यात्रा खासी रोचक रही है। शेखावत विद्यार्थी जीवन से ही छात्र राजनीति में सक्रिय रहे हैं। उन्हीं दिनों शेखावत अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद् से जुड़ गए थे। उन्हीं दिनों वो आरएसएस सहित कई सामाजिक संस्थाओं से भी जुड़े। वो स्वदेशी जागरण मंच के सह संयोजक और राजस्थान में सीमा क्षेत्र में विकास के लिए काम करने वाले संगठन सीमा जन कल्याण समिति के महासचिव भी रह चुके हैं। भारत पाकिस्तान सीमा पर 40 विद्यालय और 4 छात्रावास खुलवाने में शेखावत की भी भूमिका रही है। साल उन्नीस सौ बानवे में जोधपुर स्थित जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय से छात्र संघ का चुनाव भी उन्होंने लड़ा था, जिसमें उनकी जीत हुई थी। इसके बाद शेखावत ने राजनीति से किनारा कर लिया था और साल उन्नीस सौ चौरानवे में व्यापार करने ethiopia चले गए थे, लेकिन उनके मन में राजनीति बसी हुई थी। इसीलिए उनकी राजनीति वाली इच्छा ने उन्हें फिर से 2014 में स्वदेश लौटने को विवश किया। उन्हें 2014 में होने वाले लोकसभा चुनाव के लिए टिकट मिल गया और जीत दर्ज की। साल 2017 में उन्हें कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय में राज्य मंत्री का पद दिया गया।
साल 2019 में हुए सत्रहवीं लोकसभा चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी ने उन्हें ही फिर टिकट दिया और फिर उन्होंने जीत हासिल की। उनकी प्रमुख उपलब्धियों में जोधपुर हवाई अड्डे का विस्तार और सीमावर्ती क्षेत्रों में विद्यालयों की संख्या में वृद्धि कराना है। और अब बात करें गजेंद्र सिंह शेखावत से जुड़े किसी रोचक किस्से की, तो गजेंद्र सिंह पर संजीवनी घोटाला, ईआरसीपी को लेकर दिए बयान सहित कई मामलों को लेकर आरोप लग चुके हैं। वहीं देश में हिंदू मुस्लिम की बहस को लेकर केंद्रीय मंत्री शेखावत ने कांग्रेस पर आरोप लगाया है। वहीं ताजमहल, कुतुब मीनार और ऐसी ही धरोहरों को लेकर छिड़ी बहस को लेकर भी केंद्रीय मंत्री शेखावत का बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि निश्चित रूप से ताजमहल देश की शान है, कुतुब मीनार वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, इसीलिए हमें इन पर गर्व होना चाहिए। देश को आजादी के समय में जिन विषयों के बारे में चिंता करनी चाहिए थी और देश के इतिहास को जिस तरह से देखना चाहिए, उसमें कहीं ना कहीं चूक हुई है। जिम्मेदार लोगों ने इतिहास को तोड़ा मरोड़ा है। मैं ऐसा नहीं कहता हूं कि इतिहास दोबारा लिखा जाए, लेकिन इस पर अनुसंधान होना चाहिए। तो फिलहाल इस खास पेशकश में इतना ही। फिर नए सेगमेंट में हम चर्चा करेंगे ऐसे ही किसी खास जनप्रतिनिधि की। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।